इस विडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस विडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस विडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। यह देखने के लिए रक्ट परीक्षन करेगा कि आपको कितनी खुराग चाहिए। एक बार जब आप दवा लेना शुरू कर देते हैं, तो यह देखने के लिए आपके नियमित रक्ट परीक्षन होंगे कि यह कितनी अच्छी तरह काम कर रहा है, और खुराग को समय समय पर सम मायोजित किया जा सकता है। इसे दिन के पहले भूजन से पहले खाली पेट लेना सबसे अच्छा है। अधिकतम लाब पाने के लिए आपको यह दवा नियमित रूप से लेनी चाहिए। आपके लक्षनों में सुधार शुरू होने में कई सपताह लग सकते हैं। आपको इसे जीवन भर लेने की आवश्चक्ता हो सकती है। यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो आपके लक्षन वापस आने की संभावना है। इस दवा का सबसे आम दुशप्रभाव आपकी आवश्चक्ता से अधिक खुराक लेने के कारण होता है। संभावित साइड इफे तेज या अन्यमित हिर्दै गती, निम्न रक्चाप, आंक, त्वचा में पीलापन, भ्रम या दौरे हैं, तो तुरंत अपने चिकित्सक को बुलाएं। एल्ट्रोग जिन 88 MCG टैबलेट वजन घटाने का कारण हो सकता है, लेकिन मोटापे के इलाज के लिए निर्धारित या लिया नहीं जाना चाहिए। यदि आप इस दवा को लेते समय गर्भवती हो जाती हैं, तो तुरंत अपने डॉक्टर को सूचित करें क्यूंकि खुराक को बढ़ाना समायोजित करना पड़ सकता है। कई अन्य दवाएं इस दवा के काम करने के तरीके को प्रभावित करती हैं। अगर आप कोई अन्य दवा ले रही हैं, तो अपने डॉक्टर से सलाह ले।